प्यारे बच्चों, आज हम मराठी सुगम भारती इयत्ता सहावी की किताब से छोटीशी बी इस कविता को पढ़कर समझेंगे। आइए बच्चों, कविता शुरू करते हैं। ऐका म्हणा वाचा। छोटीशी बी रुसू नको, जमिनीत नुसती बसू नको, माती पाण्याचे गुण घेऊन वर यायला विसरू नको। प्यारे बच्चों, कवि बीज से कह रहा है कि छोटी सी बी रुसू नको, छोटी सी बीज तुम खफा मत हो, नाराज मत हो, रूठो मत। जमीनीत नुसती बसू नको, जमीन में सिर्फ बैठे मत रहो। माती पाण्याचे गुण घेऊन, जमीन और पानी से ताकत हासिल करके वर यायला विसरू नको, ऊपर आना भूल मत जाओ। बच्चों, बीज में कोम निकल आई है। अब अब कवि बीज की कोम से कहता है कि कोंबा कोंबा रुसू नको, देठात लपून राहू नको, लाल तांबूस रंग घेऊन पान द्यायला विसरू नको। बच्चों, कवि कह रहा है कि कोम कोम रुसू नको, कोम कोम खफा मत हो, नाराज मत हो, रूठो मत, देठात लपून राहू नको। बच्चों, कोम की जो डंडी होती है उसे देठ कहते हैं। कवि कह रहा है कि सिर्फ देठ बनकर मत रहो, लाल तांबूस रंग घेऊन, लाल सुर्ख रंग के साथ पान द्यायला विसरू नको, पत्ते निकालना भूल मत जाओ। बच्चों, कोम में से अब पत्ते निकल चुके हैं। अब कवि पत्तों से कह रहा है कि पाना पाना रुसू नको, बालपणात बसू नको, दोन हातांची ओंजळ करून कळी द्यायला विसरू नको। बच्चों, कवि कह रहा है कि पाना पाना रुसू नको, पत्तों पत्तों खफा मत हो, नाराज मत हो, रूठो मत, बालपणात बसू नको, बचपने में ही मत रहो, यानी छोटे ही मत रहो। दोन हातांची ओंजळ करून, दोनों हाथों की मुट्ठी बनाकर कड़ी द्यायला विसरू नको, कली देना भूल मत जाओ। बच्चों, अब पत्तों में से कली भी निकल चुकी है। अब कवि कली से कह रहा है कि कड़ी कड़ी रुसू नको, घट्ट पाकड्यात बसू नको, पाकळ्यातून फुलून खुलून फूल द्यायला विसरू नको। बच्चों, कवि कह रहा है कि कड़ी कड़ी रुसू नको, कली कली खफा मत हो, नाराज मत हो, रूठो मत। घट्ट पाकळ्यात बसू नको, सख्त पंखड़ियों में बैठे मत रहो। पाकळ्यातून फुलून खुलून, पंखड़ियों से खिलकर फूल द्यायला विसरू नको, फूल देना भूल मत जाओ। बच्चों, कली अब फूल बन चुकी है। कवि फूल से कह रहा है कि फुला फुला रुसू नको, कोण बघते बघू नको, रंगगंधात डोल डोलून बी द्यायला विसरू नको। बच्चों, कवि कह रहा है कि फुला फुला रुसू नको, फूल फूल खफा मत हो, नाराज मत हो, रूठो मत। कौन बघते बघू नको, ये मत देखो कि तुम्हें कौन कौन देख रहा है। रंगगंधात डोल डोलून, रंग और खुशबू में डोलते हुए बी द्यायला विसरू नको, बीज देना भूल मत जाओ। बच्चों, हमारी ये कविता बीज से शुरू होकर बीज पर ही खत्म हुई है। मतलब इस कविता में बीज का चक्कर बताया गया है। इस सुंदर कविता को लिखने वाली कवयित्री है माया धुप्पड़। ये थी बच्चों हमारी मराठी सुगम भारती की कविता छोटीशी बी। इंशाअल्लाह हम जल्द मिलते हैं एक नए सबक के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज।